omshanti. 1 फरवरी 2024 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आज की मुरली का सार, मीठा मीठा बाबा कहते, मीठे बच्चे, अब तक जो कुछ भी पढ़ा है, सुना है, साथ में मैं जोड़ रहा हूं, वो सारा भूल जाओ, वो सारा भूल जाओ।
भूल जाओ,
भूल सकते हैं
बाबा बुलाने के लिए तो आया है,
एकदम, जैसे छोटा बच्चा होता है ना, उसको कुछ नहीं मालूम, ऐसे बन जाओ, ऐसे बन जाओ, बचपन में चले जाओ, तब इस रूहानी पढ़ाई में पास हो सकोगे, तब इस रूहानी पढ़ाई में पास हो सकेंगे।
बन जाओ,
प्रश्न, जिन बच्चों को दिव्य बुद्धि मिली है उनकी निशानी क्या है? उनकी निशानी क्या है? क्या निशानी होगी?
सदा खुश है,
वो बच्चे इस पुरानी दुनिया को इन आंखों से देखते हुए भी नहीं देखेंगे, देखते हुए भी नहीं देखेंगे।
नहीं देख,
आग लग रही है, कोई जल रहा है, कोई मर रहा है, कोई तड़प रहा है, नहीं देखेंगे।
क्या देखना पुरानी दुनिया
देखेंगे, देखते हुए भी
नहीं देख,
नहीं देखने का मतलब ये नहीं कि हमने देखा नहीं, हम हलचल में नहीं आएंगे, हम हलचल में नहीं आएंगे। हम उसको उठाएंगे भी सही, हम उसको देखेंगे भी सही, हम उसकी जो भी सेवा कर सकते हैं, सहयोग दे सकते हैं, वो सहयोग देंगे भी सही, परंतु रिजल्ट की चिंता किए बिना, रिजल्ट की चिंता किए बिना। बात समझ में आया?
भाई जब हम सारी कार्रवाई उसकी कर रहे हैं तो वो तो हम देख देखा है तभी तो कर रहे हैं ना।
हम्म, यही, यही समझ, मैं इसलिए, इसलिए आपसे बात कर रहा हूं यहां पर कि देख, देखते हुए ना देखने का मतलब क्या है। देखते हुए भी
उसका मंथन नहीं करना,
हलचल में
मैंने अपनी अवस्था में गड़बड़ नहीं करनी। मैं उसकी कोई मदद कर सकता हूं, मैं करूं, मैं उसे बचा सकता हूं, मैं उसे नहीं बचा सकता हूं, वो जो कुछ भी मेरे पास है कैपेसिटी वो मैं करूं, परंतु डरूं नहीं। और कोई खुशी की बात हो रही है तो खुश नहीं हूं, खुशी होने की भी कोई बात नहीं है।
न्यारा और प्यारा।
हाँ, इसको कहते हैं देखते हुए ना देखना। कोई भी है मेरे सामने कत्ल कर रहा है, मर्डर कर रहा है, भ्रष्टाचार कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, वो अपना पार्ट एक्यूरेट कर सकता है। मैंने अपने रोल को देखना है कि मैंने अपने रोल को बाबा की श्रीमत पर वहां पर प्रयोग करूं। मेरा बच्चा है इसलिए नहीं, मेरे दुश्मन का बच्चा है मैं क्यों बचाऊं इसलिए नहीं।
मेरा
बाबा क्या कह रहा है कि इस समय मुझे क्या करना है, तब मैं हूं देखते हुए नहीं देख रहा। मुझे जो बाबा कह रहा है मैं वो कर रहा हूं, हुक्मी हुक्म चला रहा है।
चला
मुझे अपनी तरफ से नहीं, जैसे छोटे बच्चे को कहा जाता है कि ये कर दे, कर देगा बस, बाद में उसे लगेगा कि ये तो मैंने गलत किया तो आइंदा नहीं करेगा, परंतु यहां बाबा ने जो कहा है वो कर दे, गलत होता ही नहीं है। क्योंकि हम बड़े बच्चे हैं ना, हमें समझ में आ गया है ना कि गलत होता ही नहीं है।
होता ही
परमात्मा ने कहा है वो राइट कहा है और उसके करने में ही मेरा कल्याण है।
कल्याण।
पुरानी दुनिया को इन आंखों से देखते हुए भी नहीं देखेंगे। उनकी बुद्धि में सदा रहता है कि ये पुरानी दुनिया खत्म हुई कि हुई, खत्म हुई कि हुई। ये शरीर भी पुराना तमो प्रधान है, ये शरीर भी पुराना तमो प्रधान है, तो आत्मा भी तमो प्रधान है।
तमो तमो
इनसे क्या प्रीत लग, इनसे क्या प्रीत लगाना।
ऐसे दिव्य बुद्धि वाले बच्चों को, बच्चों से ही बाप की भी दिल लगती है, बाप की भी दिल लगती है। ऐसे बच्चे ही बाप की याद में निरंतर रह सकते, निरंतर रह सकते हैं।
ऐसा
सेवा में भी आगे जा सकते हैं, सेवा में भी आगे जा सकते हैं। omshanti. मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रूहानी बाप समझाते हैं, रूहानी बाप समझाते हैं।
समझा
जैसे हद के संन्यासी हैं, वे घर बार छोड़ देते हैं, क्योंकि वे समझते हैं हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे, हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। इसलिए दुनिया से आसक्ति छोड़नी चाहिए, इसलिए दुनिया से आसक्ति छोड़नी चाहिए। अभ्यास भी ऐसे करते होंगे, अभ्यास भी ऐसे करते होंगे, जाकर एकांत में रहते हैं, जाकर एकांत में रहते हैं, वे हैं हठ योगी, वे हैं हठ योगी तत्वज्ञानी।
हट
हठ योगी भी हैं और तत्वज्ञानी भी हैं, परंतु राजयोगी नहीं।
तत्व
एकांत में रहते हैं, हठ करते हैं, परंतु तत्वज्ञानी कहलाते हैं, राजयोगी नहीं।
राज
समझते हैं ब्रह्म में लीन हो जाएंगे, बस हम भगवान में जाकर समा जाएंगे।
लीन हो
ममत्व मिटाने के लिए घर बार को छोड़ देते हैं, वैराग्य आ जाता है, परंतु, परंतु फट से ममत्व नहीं मिटता, परंतु फट से ममत्व नहीं मिटता।
नहीं
स्त्री, बच्चे आदि याद आते रहते हैं। या तो तुमको ज्ञान की बुद्धि से सब कुछ भुलाना होता है, ज्ञान की बुद्धि से सब कुछ भुलाना होता है।
सब कुछ
कोई भी चीज जल्दी नहीं भूलती, कोई भी चीज जल्दी नहीं भूलती। अभी तुम ये बेहद का संन्यास करते हो, अभी तुम बेहद का संन्यास करते हो। याद तो सब सन्यासियों को भी करते हैं, सन्यासियों की भी रहती है, परंतु बुद्धि से समझते हैं हमको ब्रह्म में लीन होना है, हमको ब्रह्म में लीन होना है। इसलिए हमको देह भान नहीं रखना है, हमको देह भान नहीं रखना है। वे है हठ योग मार्ग, वे है हठ योग मार्ग। समझते हैं हम ये शरीर छोड़ ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। ये शरीर छोड़कर हम ब्रह्म में क्या हो जाएंगे? लीन हो जाएंगे। उनको ये पता ही नहीं कि हम शांति धाम में कैसे जा सकते हैं। उनको ये पता ही नहीं है कि हम शांति धाम में कैसे जा सकते हैं। तुम अब जानते हो, तुम अब जानते हो हमको अपने घर जाना है। हमको कहाँ जाना है? अपने घर जाना है। जैसे विलायत से आते हैं तो समझते हैं हमको बॉम्बे जाना है, हमको बॉम्बे जाना है। वाया, वाया कहीं से भी होके जाएं, हम भोपाल से होके जाएं, हम अहमदाबाद से होके जाएं, या हम किसी कहीं और रास्ते से जाएं। रूट तो कोई बनाएंगे ना, रास्ते तो बहुत है ना बॉम्बे जाने के, एक रास्ता तो नहीं है।
चारों तरफ रास्ता
अभी तुम बच्चों को भी पक्का निश्चय है, बहुत कहते हैं इनकी पवित्रता अच्छी है, इनकी पवित्रता अच्छी है, ज्ञान अच्छा है, संस्था अच्छी है, माताएं मेहनत अच्छी करती हैं। क्यों? क्यों?
काम धाम नहीं।
क्योंकि अथक हो समझ आती हैं, अथक होकर के समझाती हैं। समझाते हुए भारी नहीं, हल्के होकर के खुल करके समझाती हैं, जैसे अपना परिवार हो। अपना तन मन धन लगाती हैं। क्यों लगाती हैं सारे काम, इतना क्यों करती हैं? क्योंकि इन्हें समझ में आ गया है कि सारा विश्व हमारा परिवार है, सारा विश्व हमारा परिवार है।
अपना तन मन धन लगाती हैं, इसलिए अच्छी लगती है, अच्छी लगती है। परंतु हम भी ऐसा अभ्यास करें, हम भी ऐसा अभ्यास करें, ये ख्याल भी नहीं आएगा, ये ख्याल भी नहीं आएगा। कोई विरला, कोई विरला निकलता है, वे तो बाप भी कहते हैं, वे तो बाप भी कहते हैं, कोटों में कोई, अर्थात जो तुम्हारे पास आते हैं उनमें से कोई निकलता है, उनमें से कोई निकलता है। बाकी ये पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है, पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। तुम जानते हो अब बाप आया हुआ है, अब बाप आया हुआ है। साक्षात्कार हो ना हो, साक्षात्कार हो ना हो, विवेक कहता है, विवेक कहता है बेहद का बाप आए हैं, बेहद का बाप आए हैं, ये भी तुम जानते हो। बाप एक ही है, वही पारलौकिक बाप ज्ञान का सागर है, ज्ञान का सागर है। लौकिक को कभी ज्ञान का सागर नहीं कहेंगे, लौकिक को कभी ज्ञान का सागर नहीं कहेंगे। ये भी बाप ही है, ये भी बाप ही आकर तुम बच्चों को अपना परिचय देते हैं, तुम बच्चों को अपना परिचय देते हैं। तुम जानते हो अब पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। पुरानी दुनिया क्या होने वाली है?
खत्म होने वाला
खत्म होने वाली है। हमने चौरासी जन्मों का चक्र पूरा किया, हमने चौरासी जन्मों का चक्र पूरा किया।
पूरा
अभी हम पुरुषार्थ करते हैं, अभी हम पुरुषार्थ करते हैं वापस सुख धाम जाने का, वाया शांति धाम, वाया शांति धाम।
शांति धाम।
शांति धाम तो जरूर जाना है, शांति धाम तो जरूर जाना है। वहां से फिर यहां वापस आना है, वहां जाकर फिर यहां वापस आना है।
आना
मनुष्य तो इन बातों में मूंझे हुए हैं, मनुष्य तो इन बातों में मूंझे हुए हैं। कोई मरता है, कोई मरता है तो समझते हैं, क्या समझते हैं? वैकुंठ गया, वैकुंठ गया। परंतु परंतु वैकुंठ कोई जा नहीं सकता।
जाता नहीं।
किसी को पता ही नहीं वैकुंठ कहाँ है। जाएगा तो तब कैसे जाएंगे, कौन सी गाड़ी लेके जाएगी, कौन सी नाव पर बैठेंगे जो वहां पहुंचेंगे, ये पता ही नहीं। किस तरफ है ये भी नहीं पता। भाई कह देते ऊपर है, अरे भी ऊपर है कहाँ है?
ऊपर कहाँ बना हुआ है?
बस बुद्धू बनाने के लिए कोई रास्ता नहीं है, कह देते हैं सूरज चांद तारों से भी ऊपर। अरे भाई सूरज चांद तारों से भी ऊपर कितना ऊपर? चांद तक जाना हमारे लिए मुश्किल, सूरज तक जाना हमारे लिए मुश्किल, ठीक है नहीं? बेशक यान गए, परंतु अभी तक कोई मनुष्य चांद पर गया नहीं।
जमीन कट रही बताइए।
हाँ जी, जमीनें यहाँ से कट रही हैं, प्लॉट कट रहे हैं यहाँ से, पैसे भी बुक हो रहे हैं, परंतु अभी तक कोई भी व्यक्ति चांद पर नहीं गया।
नहीं।
ये वैकुंठ का नाम तो भारतवासी ही जानते, भारतवासी ही जानते हैं, और धर्म वाले जानते ही नहीं। सिर्फ नाम सुना है, सिर्फ नाम सुना है, चित्र देखे हैं। नाम सुना है, चित्र देखे हैं, देवताओं के मंदिर आदि बहुत देखे, देवताओं के मंदिर आदि बहुत देखे हैं। जैसे ये दिलवाड़ा मंदिर है, लाखों करोड़ों रुपया खर्चा करके बनाया है, बनाते ही रहते हैं। देवी देवताओं को वैष्णव कहेंगे, देवी देवताओं को वैष्णव कहेंगे, वे विष्णु की वंशावली हैं, वे विष्णु की वंशावली हैं, वो तो हैं ही पवित्र, वो तो हैं ही पवित्र।
पंजाब
सतयुग को कहा जाता है पावन दुनिया, पावन दुनिया।
दुनिया
ये है पतित दुनिया, ये है पतित दुनिया।
पति दुनिया
सतयुग के वैभव आदि यहाँ होते नहीं, सतयुग के वैभव आदि यहाँ होते नहीं।
होते
यहाँ तो अनाज आदि सब तमो प्रधान बन जाते हैं।
स्वाद भी तमो प्रधान। आजकल वो टेस्ट ना सब्जियों में है, ना फलों में है, ना खाने में है, किसी भी चीज में नहीं।
नहीं कोई चीज़ अभी गाँवों में जो देसी खाद के आलू है ना जी, उसमें नमक मिर्च डाल दो, उनमें टेस्ट होगा। यहाँ कितने वो डाल दो, हींग डाल दो, कुछ डाल दो, मजा ही नहीं।
बच्चियाँ ध्यान में जाती हैं, कहती हैं हम सुबी रस पी कर आई। सूक्ष्म वतन में जाती है, कहते हैं हमें बाबा ने सुबी रस पिलाया। वहां कौन से फल हैं, कौन से पेड़ हैं, वहां कौन से सूक्ष्म वतन में समान है। सपने में होता है ना, जैसे खा ले, खाया कभी साने रोटी खाई है सपने में?
सपने में खाई है जी रोटी।
कुछ ना कुछ तो खाया पिया है ना, लगता है ना कि हाँ पेट भर गया। परंतु यहाँ वास्तव में सपने में ना तो कोई खाना होता है ना कुछ।
ना पीना होता
ये ध्यान में जाना भी एक सपना है। यहां भी तुम्हारे हाथ का खाते हैं तो कहते बहुत स्वाद है, क्योंकि तुम अच्छी रीति बनाती हो। सब दिल भर के खाते हैं। ऐसे नहीं कि तुम योग में रहकर बनाते हो तब स्वादिष्ट हो जाता है, कोई जादू मंत्र नहीं हो जाता, प्यार का जादू मंत्र है। अब मां बनाएगी अपने परिवार के लिए तो उसको परिवार से प्यार है, उसमें पानी भी अच्छा यूज करेगी, सब्जी भी ठीक यूज करेगी, गली सड़ी यूज नहीं करेगी, गंद मंद नहीं डालेगी, ठीक है नहीं, सफाई से स्वच्छता से बनाएगी ताकि हमारा परिवार क्या रहे, स्वस्थ रहे।
स्वच्छ रहे।
होटल वाला क्या करेगा, बाढ़ में जाए,
वो तो कर देगा बासी तुलसी सब।
वो बाढ़ में जाए, ठीक है नहीं, वो काम <laughs> कर देगा।
हाँ, वो सब गोल मोल कर देगा।
हाँ, वेस्ट क्यों करें, कल का पड़ा है तो कोई बात नहीं, डालो इसमें, मिठाई खराब होने वाली है इस पे थोड़ा गुलाब छिड़को, इतर छिड़को और बेच दो। खाते रहेंगे, मरते रहेंगे, जो भी होगा उनका होगा। तुम योग में रहकर बनाते हो तब स्वादिष्ट होता है। योग का मतलब याद, और याद का मतलब बाबा की याद, बाबा की याद का मतलब सारा मेरा परिवार। मैं सारे परिवार के लिए भोजन बना रहा हूं तो मुझे उतनी अटेंशन से बनाना है जिससे किसी को कोई दुख या कष्ट ना हो।
ना
ये है याद, ये है योग। बाकी कोई कहे कि बस हम तो बाबा की याद में बनाते हैं, जादू भर जाता है, यही जादू है, यही सब कुछ है और कुछ नहीं। कितनी क्लियर बाबा बात हमें समझाते हैं। कोई बहुत अच्छा भोजन बनाते हैं, वहां तो हर चीज सतो प्रधान होती है।
भाई चीज खराब डालिए बनेगा भी खराब ना। आप जल्दी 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 माताएं समझ सकती हैं, जब वो जल्दी जल्दी रोटियां बनाती हैं तो क्या होता है, रोटियां सड़ती जाती हैं। उनका ध्यान कभी इधर कभी इधर, कहीं कुछ कहीं कुछ। ध्यान से खाना बनाएंगे, रोटियां भी ठीक सिकेंगी, सब्जी भी ठीक बनेगी, नमक मिर्च भी ठीक होगा, सब कुछ ठीक होगा। बस थोड़ा सा भी लापरवाही हुई, जल्दबाजी हुई या लापरवाही हुई, दो ही बातें होती हैं, बस गड़बड़ हो जाएगी। तमो प्रधान होने से ताकत कम हो जाती है, फिर उनसे बीमारियां, दुख आदि भी होता है, होता रहता है। नाम ही है दुख धाम, इस दुनिया का नाम ही है दुख धाम। सुख धाम में दुख की बात ही नहीं। हम इतने सुख में जाते हैं जिसको स्वर्ग का सुख कहा जाता है, सिर्फ तुमको पवित्र बनना है, सो भी इस जन्म के लिए। पीछे का ख्याल मत करो, पीछे का ख्याल मत करो। अभी तो तुम पवित्र बनो, पहले तो विचार करो को कहता कौन है, कहते कौन है। बेहद के बाप का परिचय देना पड़े। बेहद के बाप से सुख का वर्षा मिलता है। लौकिक बाप भी पारलौकिक बाप को याद करते हैं, बुद्धि ऊपर चली जाती है। तुम बच्चे जो निश्चय बुद्धि पक्के हो, उन्हों के अंदर रहेगा कि इस दुनिया में हम बाकी थोड़े दिन हैं। ये तो कोड़ी मिसल है, आत्मा भी कोड़ी मिसल बन पड़ी है। इसको वैराग्य कहा जाता है, इसको वैराग्य कहा जाता है। अभी तुम बच्चे ड्रामा को जान चुके हो, भक्ति मार्ग का पाठ चलना ही है, सब भक्ति में है, नफरत की दरकार नहीं। संन्यासी खुद नफरत दिलाते, संन्यासी खुद नफरत दिलाते हैं। घर में सब दुखी हो जाते हैं, वे खुद अपने को जाकर थोड़ा सुखी करते हैं, वापस मुक्ति में कोई जा नहीं सकते। जो भी कोई आए हैं वापस कोई भी गया नहीं है, सब यहाँ ही हैं। एक भी निर्वाण धाम व ब्रह्म में नहीं गया है। वे समझते हैं फलाना ब्रह्म में लीन हो गया। ये सब भक्ति मार्ग के शास्त्रों में है, ये सब भक्ति मार्ग के शास्त्रों में है। बाप कहते हैं इन शास्त्रों आदि में जो कुछ है सब भक्ति मार्ग है। सब क्या है? भक्ति मार्ग है। तुम बच्चों को अभी ज्ञान मिल रहा है। अभी क्या मिल रहा है?
ज्ञान मिल
ज्ञान मिल रहा है, इसलिए तुम्हें कुछ भी पढ़ने की दरकार नहीं है। परंतु परंतु कोई ऐसे हैं जिनमें फिर नॉवेल्स आदि पढ़ने की आदत है। नॉवेल्स आदि पढ़ने की आदत है। ज्ञान तो पूरा है नहीं, ज्ञान तो पूरा है नहीं।
है नहीं।
उन्हें कहा जाता है कुक्कड़ ज्ञानी, उन्हें कहा जाता है कुक्कड़ ज्ञानी। रात को नॉवल पढ़कर नींद करते हैं तो उनकी गति क्या होगी? उनकी गति क्या होगी? यहां तो बाप कहते हैं जो कुछ पढ़े हो सब भूल जाओ, जो कुछ भी पढ़े हो सब भूल जाओ, इस रूहानी पढ़ाई में लग जाओ। ये तो भगवान पढ़ाते हैं जिससे तुम देवता बन जाएंगे, जिससे तुम देवता बन जाएंगे। 21 जन्मों के लिए बाकी जो कुछ पढ़े हो वो सब भूलना पड़े, वे सब भूलना पड़े।
बोलना
एकदम बचपन में चले जाओ, अपने को आत्मा समझो। भले इन आंखों से देखते हो परंतु देखते भी नहीं देखो।
नहीं देख।
तुम्हें दिव्य दृष्टि दिव्य बुद्धि मिली है, दिव्य दृष्टि दिव्य बुद्धि मिली है तो समझते हो ये सारी पुरानी दुनिया है, ये सारी पुरानी दुनिया है, ये खत्म हो जानी है, ये सब कब्रिस्तानी है।
दिव्य पुरानी
ये सब क्या है?
कब्रिस्तान
कब्रिस्तानी है। उनसे क्या दिल लगाएंगे, उनसे क्या दिल लगाएंगे? अभी परिस्तानी बनना है, अभी परिस्तानी बनना है। तुम अब कब्रिस्तान और परिस्तान के बीच में बैठे हो। परिस्तान अभी बन रहा है, अभी बैठे हैं पुरानी दुनिया में, परंतु बीच में बुद्धि का योग वहां चला गया है। बीच में बुद्धि का योग वहां चला गया है। तुम पुरुषार्थ ही नई दुनिया के लिए कर रहे हो। तुम क्या कर रहे हो? पुरुषार्थ ही नई दुनिया के लिए कर रहे हो। अभी बीच में बैठे हो पुरुषोत्तम बनने के लिए। इस पुरुषोत्तम संगम युग का भी किसी को पता नहीं, किसी को पता नहीं है।
नहीं।
पुरुषोत्तम मास, पुरुषोत्तम वर्ष का भी अर्थ नहीं समझते। पुरुषोत्तम मास और पुरुषोत्तम का अर्थ भी, पुरुषोत्तम वर्ष का अर्थ भी नहीं समझते। क्या हम समझते? पुरुषोत्तम मास कभी सुना?
हाँ आता रहता है।
कब आता है?
ये तेरह मास होते हैं।
तीन साल बाद।
तीन साल के बाद तेरह मास होते हैं। हर तीसरे साल तेरह मास होते हैं और <clears throat> वो एक अतिरिक्त महीना, अधिक महीना कहते हैं उसे, मल मास कहते हैं उसे, और उसे कहा जाता है कि भाई इसमें दान पुण्य खूब करो, ज्ञान स्नान खूब करो, प्रभु को याद करो। यानी इस प्रकार से उस मास में विशेष रूप से रखा जाता है।
परिक्रमा लगाती है दुनिया परिक्रमा लगा
हाँ जी, हाँ, मतलब कोई ना कोई ऐसे अनुष्ठान करते हैं जैसा कोई कह देता है कि भगवान खुश हो जाए, क्योंकि ये अधिक मास है, हमें एक्स्ट्रा मास मिला है, बारह महीने तो हमें काम करने के लिए होते हैं, अब ये एक महीना तो क्या करना है आपको, भगवान को ही याद करना है। तो इसी प्रकार से चार युग तो हमारे इस संसार के अंदर पार्ट बजाने के लिए हैं, और ये एक युग जो संगम युग आता है, इसमें हमें सारे धंधे छोड़कर परमात्मा की डायरेक्शन पर चलना है।
चलना ही है।
परंतु वो इस बात को जानते नहीं बेचारे कि किसके लिए है।
नहीं समझ।
और पुरुषोत्तम वर्ष कौन सा होता है? मास तो पता है, परंतु पुरुषोत्तम वर्ष भी जानते हो?
आत्मा पुरुष आत्मा।
वर्ष, पुरुष तो आत्मा को कहते हैं, उत्तम आत्मा बनने का साल जिसको लीप वर्ष कहते हैं। अधिक उनतीस होते ना फरवरी, जैसे चौबीस है, चौबीस के फरवरी का क्या होगा महीना? उनतीस का होगा ना, बाकी अट्ठाईस का होगा। सिर्फ हर चार साल बाद
उनतीस का।
उनतीस का होता है, ठीक है ना? जो उनतीस को पैदा होता है वो चार साल बाद ही जन्मदिन मनाता है।
अच्छा।
हाँ, बाकी <laughs> बोला उसका उसका जो है ना उनतीस फरवरी को पैदा होने वाले का जन्मदिन चार साल बाद आता है।
<laughs> वो बढ़िया है जी।
ये कोई जानता ही नहीं, इसका पता ही नहीं है।
हाँ जी, पता है, जिनका जन्म होता है उनको पता है कि हमारा जन्म अब तो चार साल बाद ही आएगा, इससे पहले ना आवे।
वो तो बच्चे फट कहते हैं पापा आगे बर्थडे मेरा मनाओ,
साल बाद, बाकी तो साल बाद मनाते हैं, वो नहीं मना सकते बेचारे, उनके लिए तो आता ही नहीं।
उनतीस को उनतीस को ही मना है।
हाँ जी, हाँ, वो चार साल बाद ही मनाएंगे। यदि वो सौ साल जिए तो मैक्सिमम पच्चीस जन्म मना सकते हैं बस। बाकी आजकल तो हर महीने जन्म मना देते हैं। तो परंतु ये जो है ना, <clears throat> तो हमें समझ में आया पुरुषोत्तम वर्ष मतलब अधिक, अधिक जिसको, जिसमें फालतू हो जाए कुछ, उसको कहा जाता है।
हाँ।
परंतु दुनिया वाले इसका अर्थ नहीं जानते, क्योंकि अधिक के लिए उन्होंने कहा, क्योंकि चार, चार युग तो सारे जानते हैं, ये एक पांचवा युग एक्स्ट्रा है, इसलिए उसको कहा।
नहीं
परंतु ये पांचवा, ये जो चार साल बाद लीप, ये कोई एक्स्ट्रा नहीं है,
चाहे उसी में।
है उसी में। कैसे उसमें हो गया? क्योंकि हर साल मतलब चौथा दिन बचता जाता है, तो चौ-, चौथे साल में जाके एक दिन बन जाता है, इसलिए उसको वहां जोड़ करके बराबर कर देते हैं। ठीक है नहीं? मतलब एक बटा चार दिन फालतू होता है हर बार, वो बढ़ते बढ़ते उनतीस में एक दिन फालतू कर देते हैं। इसी प्रकार बढ़ते बढ़ते पाँच सात दिन बढ़ते जाते हैं, तो तीन साल बाद सात आठ दिन जो बढ़ते हैं वो तीन साल बाद एक महीना बन जाते हैं, क्योंकि हिंदी का महीना सत्ताईस का होता है और वो हाँ, अंग्रेजी का तीस इकतीस का होता है।
अंग्रेज़ी।
वर्ष का अभी अर्थ नहीं समझते। पुरुषोत्तम संगम युग को टाइम बहुत थोड़ा मिला हुआ है, टाइम बहुत थोड़ा मिला हुआ है। देरी से यूनिवर्सिटी में आएंगे तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। याद बहुत मुश्किल ठहरती है, माया विघ्न डालती रहती है। तो बाप समझाते हैं ये पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है। बाप भल यहाँ बैठे हैं, देखते हैं, परंतु बुद्धि में है ये सब खत्म होने वाला है, कुछ भी रहेगा नहीं, कुछ भी रहेगा नहीं। ये तो पुरानी दुनिया है, इनसे वैराग्य हो जाता है। शरीरधारी भी सब पुराने हैं, शरीर पुराना तमो प्रधान है तो आत्मा भी तमो प्रधान है। ऐसी चीजों को हम देखकर क्या करें?
ये तो कुछ भी रहना नहीं है, उनसे प्रीत नहीं है। बच्चों में भी बाप की दिल उनसे लगती है, जो बाप को अच्छी रीति याद करते हैं और सर्विस करते हैं। बाकी बच्चे तो सब हैं, कितने ढेर बच्चे हैं, सब तो कभी देखेंगे भी नहीं। प्रजापिता ब्रह्मा को तो जानते ही नहीं है। प्रजापिता ब्रह्मा का नाम तो सुना है, परंतु उनसे क्या मिलता है ये कुछ भी पता नहीं है। ब्रह्मा का मंदिर है, दाढ़ी वाला दिखाया है, परंतु उनको कोई याद नहीं करता है। क्यों? क्योंकि उनसे वर्षा मिलना नहीं है, उनसे वर्षा मिलना नहीं है। आत्माओं को वर्षा मिलता है एक लौकिक बाप से, एक लौकिक बाप से, दूसरा पारलौकिक बाप से, दूसरा पारलौकिक बाप से। प्रजापिता ब्रह्मा को तो कोई जानते ही नहीं। ये है वंडरफुल बाप होकर वर्षा ना दे तो अलौकिक ठहराना, तो अलौकिक ठहराना। वर्षा होता ही है हद का और बेहद का, बीच में वर्षा होता नहीं, बीच में वर्षा होता नहीं। भल प्रजा पिता कहते हैं, परंतु वर्षा कुछ भी नहीं, परंतु वर्षा कुछ भी नहीं। इस अलौकिक बाप को भी वर्षा पारलौकिक से मिलता है, पारलौकिक से मिलता है। तो ये फिर देंगे कैसे, ये फिर देंगे कैसे? पारलौकिक बाप इनके थ्रू देता है, इनके थ्रू देता है। ये है रथ, ये है रथ। इनको क्या याद करना, इनको क्या याद करना, इनको खुद भी उस बाप को याद करना पड़ता है।
वे लोग समझते हैं, ये ब्रह्मा को ही परमात्मा समझते, ये ब्रह्मा को ही क्या समझते हैं?
परमात्मा।
परमात्मा समझते हैं, परंतु हमको वर्षा इनसे नहीं मिलता, हमको वर्षा इनसे नहीं मिलता है, वर्षा तो शिव बाबा से मिलता है। ये तो बीच में दलाल रूप है, ये तो बीच में दलाल रूप है। ये भी हमारे जैसा स्टूडेंट है, ब्रह्मा भी हमारे जैसा, शिव बाबा
स्टूडेंट टीचर
हमारे जैसा।
नहीं,
हाँ
रूप एक जैसा।
शिव बाबा
बताओ बताओ, शिव बाबा हमारे जैसा टीचर है कि नहीं है?
हाँ, कल बाबा ने बताया था तुम भी टीचर हो।
नहीं, हम तो टीचर हैं, परंतु वो हमारे जैसा टीचर है या नहीं है?
नहीं, वो मतलब शरीर नहीं है ना उसका, ब्रह्मा का रख लेते हैं,
अलग है, वो वो अलग है।
वो अलग है भाई, वो हम आत्माओं को पढ़ाता है, पढ़ने वाली आत्मा, पढ़ाने वाला आत्मा, तो हमारे जैसा हुआ कि नहीं हुआ?
वो रूप एक जैसा, वो परमात्मा है।
बस फर्क हमारा यही है कि परमात्मा कभी भी शरीर नहीं लेता, हम शरीर लेते हैं, हम इस शरीर के द्वारा पढ़ते हैं, वो भी हमें पढ़ाने के लिए ब्रह्मा के तन का प्रयोग करता है।
करते
तो बिना शरीर के तो वो भी हमें नहीं पढ़ा सकता ना, ऊपर बैठ के तो नहीं पढ़ा सकता ना, तो वो भी हमारे जैसा ही टीचर है।
हम तो दूसरे के तन का आधार नहीं लेते
हम दूसरे के तन का आधार नहीं लेते, वो एक अलग बात है, परंतु बात यहाँ आती है कि उसे पढ़ाने के लिए तो शरीर चाहिए ना, पढ़ाता तो उसी तरीके से है ना, कोई अलग तरीका तो नहीं है ना पढ़ाने का।
भाई, उनके शरीर है ही नहीं, हमारे शरीर है, इसलिए वो सहारा लेता है।
हाँ, हम अब उस बेचारे को शरीर बनाना नहीं आता, हमें शरीर बनाना आता है, हम शरीर बना लेते हैं। अब उसे आता होता तो वो शरीर भी बना लेता,
ताकत ही नहीं है उसमें।
उसको ताकत नहीं है, उसे वो अक्ल नहीं है, अब वो अक्ल कोई उसे दे भी नहीं सकता।
अक्कल उक्कल तो खैर उसमें सबसे ज्यादा है भाई,
<laughs> भाई जो सबसे ज्यादा है, मैं हम मान सकते हैं कि परमात्मा में हमसे ज्यादा अक्ल है, इसमें कोई डाउट नहीं।
वो फर्क तो रखता है ना अपने में।
उसके अंदर भी अपना शरीर बनाने की ताकत नहीं है, इसका हम चैलेंज कर सकते हैं, कर सकते हैं ना चैलेंज,
हम कह सकते हैं
कह सकते हैं ना, ठीक है नहीं?
लेकिन चैलेंज
तो मतलब बात समझ में आ रही है ना हमें।
क्योंकि वो हमें हमें चैलेंज कर सकता है, हम भी चैलेंज कर सकते हैं। ये गुण हमारे पास है, उसके पास ये गुण नहीं है। डरने की कोई बात नहीं, डरने की कोई बात नहीं। बाप कहते हैं इस समय सारी दुनिया तमो प्रधान है, तुमको योग बल से सतो प्रधान बनना है, बाकी बाप से हद का वर्षा मिलता है, तुमको अब बुद्धि लगानी है बेहद में। बाप कहते हैं सिवाय बाप से और किसी से भी कुछ मिलना नहीं, और किसी से भी कुछ मिलना नहीं। फिर फल देवताएं क्यों ना हो, फल देवताएं क्यों ना हो, इस समय तो सब तमो प्रधान है। लौकिक बाप से वर्षा तो मिलता ही है, बाकी इन लक्ष्मी नारायण से तुम क्या चाहते हो भाई, बता दो तुम क्या चाहते हो। वे लोग तो समझते हैं ये अमर है, अभी कभी मरते नहीं हैं, तमो प्रधान बनते नहीं हैं। लेकिन तुम जानते हो जो सतो प्रधान थे वही तमो प्रधान में आते हैं। श्री कृष्ण को लक्ष्मी नारायण से भी ऊंच समझते हैं, क्योंकि वे फिर भी शादी किए हुए हैं, फिर भी शादी किए हुए हैं। श्री कृष्ण तो जन्म से ही पवित्र है, श्री कृष्ण तो जन्म से ही पवित्र है, इसलिए श्री कृष्ण की बहुत महिमा है। झूला भी श्री कृष्ण का झुला को झुलाते हैं, जयंती भी श्री कृष्ण की मनाते हैं, लक्ष्मी नारायण की क्यों नहीं मनाते हैं? ज्ञान ना होने के कारण श्री कृष्ण को द्वापर में ले गए हैं, श्री कृष्ण को द्वापर में ले गए हैं। कहते हैं गीता ज्ञान द्वापर युग में दिया है। गीता ज्ञान क्या दिया है? द्वापर युग में दिया है। कितना कठिन है, कितना कठिन है किसको समझाना।
कह देते हैं ज्ञान तो परंपरा से चला आ रहा है, ज्ञान तो परंपरा से चला आ रहा है, परंतु परंपरा भी कब से, परंपरा भी कब से, ये कोई नहीं जानता। आखिर परंपरा भी कहीं तो शुरू हुई होगी, ये कोई भी नहीं जानते।
नहीं
पूजा कब से शुरू हुई ये भी नहीं जानते। हम जानते हैं कब से शुरू हुई पूजा, द्वापर से शुरू।
जानते। तो
परंपरा कहाँ से शुरू हुई? हमारा अनादिकाल से, क्या नहीं, अनादिकाल से हूबहू पांच हजार साल बाद ऐसे का ऐसा सब चलता है, ये भी नहीं जानते। इसलिए कह देते हैं रचता और सृष्टि के आदि मध्य अंत को नहीं जानते हैं। कल्प की आयु लाखों वर्ष कहने से परंपरा कह देते हैं। तिथ तारीख कुछ भी नहीं जानते, तिथ तारीख कुछ भी नहीं जानते। लक्ष्मी नारायण का भी जन्मदिन नहीं मनाते हैं, नहीं मनाते हैं। इसको कहा जाता है अज्ञान अंधियारा। तुम्हारे में भी कोई महायथार्थ रीति इन बातों को जानते नहीं। तब तो कहा जाता है महारथी, तब तो कहा जाता है महारथी, घोड़े सवार और प्यादे। महारथी, घोड़े सवार और प्यादे। गज को ग्राह ने खाया, गज को ग्राह ने खाया। ग्राह बड़ा होते हैं, ग्राह क्या होते हैं? बड़े होते हैं। एकदम हप कर लेते हैं, उनका मुंह इतना लंबा होता है, सीधा अंदर सटक जाते हैं, जैसे सर्प मेंढक को हप कर लेते हैं। भगवान को बागवान, माली, खिवैया क्यों कहते हैं? ये भी तुम अभी जानते हो। उसे बागवान क्यों कहते हैं, माली क्यों कहते हैं, खिवैया क्यों कहते हैं, ये तुम अभी समझते हो। बाप आकर विषय सागर से पार ले जाते हैं। बाप आकर हमें क्या करते हैं? विषय सागर से पार ले जाते हैं। तब तो कहते हैं नैया मेरी पार लगा दो। तुमको भी अभी पता पड़ा है कि हम कैसे पार जा रहे हैं। बाबा हमको क्षीर सागर में ले जाते हैं, वहां दुख दर्द की बात नहीं।
तुम सुनकर औरों को भी कहते हो कि नैया को पार करने वाला। खिवैया कहते हैं, हे बच्चे, तुम सब अपने को आत्मा समझो। तुम पहले क्षीर सागर में थे, अब विषय सागर में आ पहुंचे हो। पहले तुम देवता थे, स्वर्ग है वंडर ऑफ वर्ल्ड, सारी दुनिया में रूहानी वंडर है स्वर्ग। नाम सुनकर ही खुशी होती है। हेवन में तुम रहते हो, यहाँ सात वंडर्स दिखाते हैं। ताजमहल को भी वंडर कहते हैं, परंतु उसमें रहने का थोड़े ही है। तुम तो वंडर ऑफ वर्ल्ड का मालिक बनते हो, तुम्हारे रहने के लिए है। बाप ने कितना वंडरफुल वैकुंठ बनाया है। इक्कीस जन्मों के लिए पद्मा पदम पति बनते हो, तो तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। हम उस पार जा रहे हैं। अनेक बार तुम बच्चे स्वर्ग में गए हो होंगे, ये चक्र तुम लगाते ही रहते हो। पुरुषार्थ ऐसा करना चाहिए जो नई दुनिया में हम पहले पहले आए, नई दुनिया में हम पहले पहले आए। पुराने मकान में जाने की दिल थोड़ी लगती होती है। बाबा जोर देते हैं, पुरुषार्थ कर नई दुनिया में जाओ। बाबा हमें वंडर ऑफ वर्ल्ड का मालिक बनाते हैं, वंडर ऑफ वर्ल्ड का मालिक बनाते हैं। तो ऐसे बाप को हम क्यों नहीं याद करेंगे? बहुत मेहनत करनी है। इसको देखते भी नहीं देखो, इसको देखते भी नहीं देखो। बाप कहते हैं भल मैं देखता हूं, परंतु मेरे में ज्ञान है, परंतु मेरे में ज्ञान है। मैं थोड़े रोज का मुसाफिर हूं, मैं थोड़े रोज का मुसाफिर हूं। वैसे तुम भी यहाँ पार्ट बजाने आए हो, इसलिए ममत्व निकाल दो। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे <coughs> सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, रूहानी पढ़ाई में सदा बिजी रहना है, कभी भी नॉवेल्स आदि पढ़ने की गंदी नॉवेल्स आदि पढ़ने की गंदी आदत नहीं डालनी है। अब तक जो कुछ पढ़ा उसे भूल बाप को याद करना है। इस पुरानी दुनिया में स्वयं को मेहमान समझकर रहना है, इससे प्रीत नहीं रखनी है, देखते भी नहीं देखना है। वरदान, हिम्मत और उमंग उत्साह के पंखों से उड़ती कला में उड़ने वाले तीव्र पुरुषार्थी भाव। उड़ती कला के दो पंख हैं, हिम्मत और उमंग उत्साह। किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए हिम्मत और उमंग उत्साह बहुत जरूरी है। जहां उमंग उत्साह नहीं होता वहां थकावट होती है, और थका हुआ कभी सफल नहीं होता। थका हुआ कभी सफल नहीं होता।
कभी सफल नहीं।
वर्तमान समय के अनुसार उड़ती कला के सिवाय मंजिल पर पहुंच नहीं सकते, मंजिल पर पहुंच नहीं सकते।
पहुँच नहीं।
क्यों? क्योंकि पुरुषार्थ एक जन्म की का और प्राप्ति 21 जन्मों के लिए ही नहीं, सारे कल्प की है। तो जब समय की पहचान स्मृति में रहती है तो पुरुषार्थ स्वतः तीव्र गति का हो जाता है। अच्छा, स्लोगन है, सर्व की मनोकामनाएं पूर्ण करने वाले ही काम धेनु हैं। जो सबकी इच्छाएं पूरी करते हैं वही क्या हैं? काम धेनु हैं। अच्छा, omshanti. और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें। Nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। omshanti.